दोस्तों, टॉप गवर्नमेंट जॉब अपडेट के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को दबाएं। आज इस वीडियो में मैं आपके लिए बहुत बड़ा अपडेट लेकर आ चुकी हूं उन लोगों के लिए जो पुलिस में अपना करियर बनाना चाहते हैं। देखिए, यहाँ जो मैं वैकेंसी की बात करने जा रही हूँ वो आ रही है assam police से। और सबसे बढ़िया बात, मेल और फीमेल दोनों इन पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और यदि आपने आठवीं पास कर रखी है, दसवीं पास कर रखी है, तब भी आपके लिए यहाँ पे Sarkari Naukri पाने का सुनहरा मौका है। और इस पोस्ट के लिए आपको कोई एप्लीकेशन फी भी नहीं भरनी है। तो चलिए अब जल्दी से बात करते हैं जो assam police से आ रही है वैकेंसी के बारे में। देखिए दोस्तों, जो state level police recruitment board Assam ने जॉब्स निकाली हैं, जिस पोस्ट के लिए निकाली है वो है jail warder की पोस्ट। मतलब जो वैकेंसीज आ रही हैं वो jail warder की आ चुकी हैं और जो टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज हैं वो है 173 वैकेंसीज। तो ये काफी अच्छा मौका आ चुका है भारतीय पुलिस सर्विसेज ज्वाइन करने का। अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं what is eligibility requirement कि क्या एलिजिबिलिटी है, क्या एज होनी चाहिए, क्या फिजिकल स्टैंडर्ड्स डिमांड किए गए हैं। देखिए, सबसे पहले हम एज पे नजर डालते हैं। एज लिमिट की अगर हम बात करें तो आपकी उम्र जो है वो 18 टू 38 इयर्स के बीच बीच होनी चाहिए। मैं आपको बता दूं, you must be born on और before first January 2000 and on और आफ्टर फर्स्ट जनवरी 1980। और अगर हम रिलैक्सेशन की बात करें तो अपर एज लिमिट में फाइव इयर्स की रिलैक्सेशन है S C, S T P and S T H candidates को, और जो टू इयर्स की है वो एक्स सर्विस मैन को अपर एज लिमिट में रिलैक्सेशन है। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं और नजर डालते हैं एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के ऊपर कि आपने कितनी पढ़ाई की हो अगर आप ये जो assam police से jail warder की पोस्ट आ चुकी है इस पे अप्लाई करना चाहते हैं। देखिए, सबसे पहले जो मैं मेल वार्डर है, अगर आप बनना चाहते हैं मेल वार्डर तो आपने एच एस एल सी और क्लास टेंथ पास की हो और आपको जो है you should produce undertaking as to no bicycling. और अगर हम फीमेल वार्डर की बात करें तो आपने annual examination of class eighth pass किया हो या फिर इसके इक्विवेलेंट किसी रिकॉग्नाइज्ड गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन या बोर्ड से। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं और नजर डालते हैं फिजिकल स्टैंडर्ड्स के ऊपर, क्योंकि अगर आपने पुलिस ज्वाइन करनी है तो आपके पास रिक्वायर्ड फिजिकल क्वालिटेटिव रिक्वायरमेंट्स होना जरूरी है। तो अब हम फिजिकल स्टैंडर्ड्स पे नजर डालते हैं। देखिए, आपकी हाइट मिनिमम कितनी होनी चाहिए। फीमेल्स की अगर हम बात करें और मेल्स की बात करें तो मैं आपको इधर कैटेगरी वाइज बताऊंगी। For general OBC, MOBC, SC male के लिए 162.5 सेंटीमीटर और फीमेल्स के लिए 144.5 सेंटीमीटर। और for S T H, S T P के लिए मेल के लिए 160 सेंटीमीटर और फीमेल्स के लिए 142 सेंटीमीटर। चलिए अब चेस्ट की बात करते हैं, ओनली फॉर मेन। अगर हम चेस्ट की बात करें तो circumference measuring not less than 81 centimetre when exhaled. अब मैं आपको बताऊंगी पे स्केल की कितना वेतन मिलता है अगर आप assam police में जो ये jail warder की पोस्ट आ रही है इस पर सेलेक्ट हो जाते हो। दोस्तों, बहुत अच्छी सैलरी जो है वो state level police recruitment board Assam दे रहा है। देखिए, आप इधर देख सकते हैं फोर्टीन थाउजेंड से forty nine thousand plus GP rupees five thousand per month और इसके साथ साथ कुछ अन्य अलाउंसेस भी आपको मिलेंगे। तो काफी सुनहरा मौका आ चुका है आपके लिए पुलिस में अपना करियर बनाने का। चलो अब नजर डालते हैं सिलेक्शन प्रोसीजर पे कि क्या भर्ती की प्रक्रिया जो रहने वाली है।
मैं आपको डिटेल में स्टेप बाय स्टेप पूरा सिलेक्शन प्रोसीजर समझाती हूँ, बट अगर आप फर्स्ट टाइम इस चैनल पर विजिट कर रहे हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लो। आप जैसे ही सब्सक्राइब कर लोगे आपको तुरंत Sarkari Naukri की अपडेट्स जो आ जाएंगे। देखिए फर्स्ट स्टेज जो रहेगी सिलेक्शन क्राइटेरिया में वो रहने वाला है फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट। और अगर आप फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट को क्लियर कर लेते हो तो उसके बाद आपका एक फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट होगा। और देखिए उसके बाद जो नेक्स्ट राउंड है वो रिटन टेस्ट होने वाला है। और देखिए दोस्तों रिटन टेस्ट के बाद जो क्राइटेरिया रखा है वो extra curricular activities and special skills and academic excellence भी जो है कंसिडर की जाएगी। ये तो हुई डिटेल में सिलेक्शन प्रोसीजर की बात। चलिए अब नजर डालते हैं इंपॉर्टेंट डेट्स के ऊपर कि क्या इंपॉर्टेंट डेट्स हैं। देखिए दोस्तों ऑनलाइन एप्लीकेशन की जो डेट्स हैं वो फिफ्थ मार्च 2020 से ट्वेंटी फिफ्थ मार्च 2020 तक हैं। मतलब आपने ऑनलाइन एप्लीकेशन जो है वो पांच मार्च से जमा कर सकते हो। इसका जो लिंक एक्टिव होगा वो पांच मार्च को एक्टिव होगा। और मैं आपको बता दूं नीचे डिस्क्रिप्शन में हमने Daily Naukri डॉट कॉम का लिंक दिया, आप उस पर क्लिक करके जो है ऑनलाइन एप्लीकेशन लिंक जो है ढूंढ सकते हो। पुलिस की जॉब में आपको काफी जरूरी है कि आप अपने डॉक्यूमेंट साथ लेके जाएं। तो चलिए अब नजर डालते हैं कि कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको अपने साथ लेके जाने हैं। देखिए आपको ये डॉक्यूमेंट्स जो हैं इनकी अटेस्टेड फोटोकॉपीज इसके साथ ओरिजिनल लेके जाने हैं for verification by the selection committee और जिस दिन आपका टेस्ट होगा। देखिए सबसे पहले मैं आपको बता दूं, आपको certificate of proof of age, अपनी एज के प्रूफ का सर्टिफिकेट, सर्टिफिकेट ऑफ एचएसएलसी और equivalent examination, female candidates who have not passed HSLC और equivalent examination, certificate of class eighth और इक्विवेलेंट पास, मार्कशीट लेके जानी है आपको एचएसएलसी और इक्विवेलेंट एग्जामिनेशन की, सर्टिफिकेट ऑफ एडिशनल क्वालिफिकेशन अगर आपने कोई डिप्लोमा किया आईटीआई से या फिर आपके पास कोई और एडिशनल क्वालिफिकेशन का सर्टिफिकेट है तो वो भी अपने साथ जरूर लेके जाएं क्योंकि आपको उसका काफी बेनिफिट मिलने वाला है। Certificate of sports, games etcetera, कोई भी आपके पास नेशनल इंटरनेशनल लेवल का स्पोर्ट्स का सर्टिफिकेट है वो अपने साथ जरूर लेके जाए। Experience of serving in home guard and certificate of NCC, चाहे वो एनसीसी ए बी सी कोई भी सर्टिफिकेट हो। और देखिए जो एक्स सर्विसमैन है उन्हें copy of discharge book and copy of identity card of ex serviceman लेके जाना जरूरी है। Certificate of caste from the competent authority in respect of candidates belonging to S T P, S T H, S C, O B C and M O B C. Two copies लेके जानी पासपोर्ट साइज रीसेंट फोटोग्राफ्स की और candidate should produce undertaking as to no bicycling. चलिए अब करते हैं बात कि कैसे अप्लाई करना है। मैंने आपको बता दिया आपको सिर्फ और सिर्फ ऑनलाइन मोड से अपने आवेदन भेजने, अगर किसी भी अन्य मोड से अपनी एप्लीकेशन भेजोगे तो वो डायरेक्टली रिजेक्ट हो जाएंगे। तो दोस्तों ये तो है state level police recruitment board से jail warder की वैकेंसी की पूरी इन्फॉर्मेशन। अगर और जानकारी चाहते हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए हुए Daily Naukri डॉट कॉम के लिंक पे क्लिक करें, उधर जाकर आप डिटेल में इन्फॉर्मेशन कलेक्ट कर सकते हो और साथ ही ऑनलाइन भी अप्लाई कर सकते हो। और अगर फिर भी आपको कोई सवाल है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। दोस्तों हमारा चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलना क्योंकि हम आपके लिए टॉप गवर्नमेंट जॉब की अपडेट्स और इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन लेकर आते हैं।